Hello everyone, welcome to your channel AK Sir. आज हम वापस से UGC NET Re Exam June 2024 के सिलसिले में बात करेंगे। कल ही मैंने एक वीडियो बनाया था कि री एग्ज़ाम होने में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। आज बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने, न्यूज़ चैनल ने ये सारा खुलासा किया है कि री एग्ज़ाम के ऊपर एक अभी भी दुविधा बनी हुई है, री एग्ज़ाम होगा कि नहीं। चलिए देखते हैं। First of all we will see कि यहाँ पर जो डेट दिया हुआ है 21 अगस्त से लेकर के 4 सितंबर तक के सीबीटी मॉडल के ऊपर ये होगा। चलो डेट तो दे दिया है, लेकिन डेट देने के बाद में भी अभी ऐसी कोई एनटीए के अंदर हलचल दिख नहीं रही है। और उसके ऊपर और भी कुछ चीज़ें यहाँ पर देखते हैं। लाइक आज ये इकोनॉमिक टाइम्स में दिया था, Supreme Court refuses to entertain PIL against cancellation of UGC NET exam over paper leak. तो सुप्रीम कोर्ट ने ये एकदम साफ इनकार कर दिया है कि कोई री एग्जामिनेशन वगैरह नहीं होगा, फिर भी शेड्यूल डाला गया है। अब मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूं कि क्या हो सकता है, कौन सी इसके अंदर चीज़ें हो सकती है, बन सकती है, आपको करना क्या है ऐसे सिचुएशन में। अब ये दूसरा न्यूज़पेपर है, that is Mint. Let students come here themselves, Supreme Court ये कहता है। और सुप्रीम कोर्ट ये भी रिफ्यूज करता है कि PIL against government decision to cancel UGC NET exam. तो यहाँ पे तो साफ दिख रहा है कि Supreme Court will not entertain any kind of the, uh, PIL from the student side to cancel the examination. तो एग्जाम कैंसिल करने के कोई भी मूड में सुप्रीम कोर्ट दिख नहीं रहा है यहाँ पर। यहाँ पर बिजनेस टुडे भी यही बात कहता है। तो मेजॉरिटी ऑफ the जो न्यूज़पेपर्स हैं तो वो यही सब कह रहे हैं। अब देखिए डेट तो आ गया है यहाँ पर 28 जून 2024 का ये पूरा शेड्यूल उन्होंने डिक्लेयर किया था। सीएसआईआर के अंदर भी धांधली हुई, मतलब पेपर वगैरह लीक हुआ, उसके भी कुछ अपने को स्टोरीज वगैरह सुनाई दी है कि ऐसे ऐसे सिनारियो क्रिएट हुआ है। बहुत सारे पेपर लीक का एक माहौल चल रहा है, उसके अंदर ऑब्वियसली स्टूडेंट्स जो है उनका मेंटल हेल्थ तो डिटीरियोरेट होगा ही। अब करना क्या है, अब यहाँ पे 21 अगस्त को एग्जाम होता है या नहीं होता है तो उसको आप पहले साइड में रख दो। प्रिपरेशन उस हिसाब से करो कि आपका 15 अगस्त तक के सारी के सारी प्रिपरेशन यहाँ पे हो जानी चाहिए और बेवजह यहाँ से वहां न्यूज में ना पड़ते हुए, मतलब कुछ ऐसे सिलेक्टेड लोगों को फॉलो करिए जो एकदम टॉप टू बॉटम आपको बढ़िया न्यूज देते हो, बल्कि व्यूज के लिए काम ना करते हो। मैं एकदम फ्रैंकली बोल रहा हूँ आपको, because एक स्टूडेंट्स के मेंटल हेल्थ के साथ में प्ले करना, कुछ लोग सिर्फ दिन भर यही बनाते रहते हैं कि ये हो गया है वो हो गया है, तो ऐसे इन लोगों को अनफॉलो करके अपनी स्टडीज के ऊपर खास करके अच्छा फोकस करो। एक टारगेट बनाओ, 15 अगस्त के पहले आपका सिलेबस हो जाना चाहिए। जितनी भी होती है पढ़ाई आप उसको एकत्र कीजिए। 15 अगस्त के बाद में just do the revision. Exam होना है तो होगा, नहीं होना है तो क्या होगा। देखो रिजल्ट अगर निकालने के लिए कहते हैं तो रिजल्ट निकल जाएगा। अगर री एग्जाम लेने के लिए कहते हैं और टाइम नहीं है एनटीए के पास और कुछ कोर्ट में मामला बहुत ज्यादा आगे चला जाता है, तो उस टाइम पर एक पॉसिबिलिटी ऐसी होती है कि ये एग्जाम डिले हो जाएगा। फिर दिसंबर का तो एग्जाम आएगा ही, तो आपकी स्टडीज कहीं पर भी लाइक ऐसे बेकार में नहीं जाने वाली। आप स्टडीज के ऊपर फोकस करिए। जून 2024 जो होना था वो हो गया। री एग्जाम एक बोनस है, अगर होता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो दिसंबर का एक अटेम्प्ट दीजिए। दिसंबर के अटेम्प्ट में आराम से आप एक श्योर शॉट प्ले करिए, अपना एक बहुत ही अपना बेस्ट दीजिए एग्जामिनेशन में, और उसके बाद में obviously will pass with the flying colours. तो इतना कोई स्ट्रेस आउट होने का वो नहीं है। एक ऐसा माहौल चल रहा है कि उसके अंदर आपकी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है, फैमिलीज की प्रॉब्लम हो सकती है, आई कैन अंडरस्टैंड, बट ऐसे ही प्रॉब्लम्स में आपको निखर के बाहर आना है। अब देखो, मुश्किल में दो ही चीज होती है, या तो बंदा बिखरता है या तो बंदा निखरता है। तो it's in your hand that what you want to choose. तो, अ, सब्र रखें, थोड़ा सा पेशेंस रखें, और उसके बाद में ये डेट में अगर एग्जाम होता है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। एक टारगेट सेट करिए 15 अगस्त तक के आप अपनी जी जान पूरी लगा देंगे। 15, 16, 16 अगस्त ऑनवर्ड थोड़ा सा आप रिवीजन करके यहाँ पे एग्जाम के लिए अपेयर हो जाएंगे। यहाँ पे एग्जाम नहीं हुआ तो ऑब्वियसली दिसंबर 2024 तो होना ही है, वो कहीं नहीं जाने वाला। तो फिलहाल के लिए अभी भी ऐसी मंशा बनी हुई कि री एग्जाम होगा कि नहीं होगा। मोस्ट प्रोबेबली जो टाइप की न्यूज आ रही है, कल से ही मैंने अपडेट किया था कि री एग्जाम कैंसल कैंसलेशन होने की संभावना ज्यादा दिख रही है, लेकिन निराश नहीं होना है। मैंने फिर से बताया, कुछ ही महीनों के बाद में दिसंबर 2024 का भी एग्जाम हो जाएगा। पता है मुझे बहुत लोगों के एग्जाम्स अच्छे हुए हैं, बहुत लोगों के एग्जाम्स जो है ऐसे हुए कि वो पढ़ करके गए थे, पेपर लीक के कारण उनको बहुत ही saddened, they were very much saddened about the incident. तो अब उसको सब साइड में रखिए, it is the part and parcel of your life. तो स्टडी हार्ड, और उसके बाद में एग्जाम्स होते हैं तो कीप योर फिंगर्स क्रॉस। अब उसके आगे जो भी डिसीजन होगा सुप्रीम कोर्ट का उसको मानना होगा। तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर एंड जय हिंद।